लीजिए जी नमस्कार, एक बार फिर नई अपडेट के साथ हाजिर हूं। आप सभी का स्वागत करता हूं। कल जब Ravindra Singh bhati Balotra के अंदर अपने समर्थकों को संबोधित कर रहे थे, भाषण दे रहे थे, Rohit गादा, Rohit godara Kapurisar handle नाम से कोई धमकी आती है, लाइव के अंदर धमकी आती है और बोला जाता है कि ज्यादा उछलने की कोशिश मत करो, वरना राजपूत ये कहेंगे कि हमारा लीडर हुआ करता था, अच्छा था। काफी लोगों के मन में खुशी भी आई होगी कि ठीक है, अब Ravindra Singh bhati का सीधा का सीधा डायरेक्ट है जो दुश्मनी का बवंडर उनसे हो चुका है, जो कुख्यात है। कई लोग तो रात भर आराम से सोए होंगे कि कई लोगों ने तो पार्टी की होगी, बड़े आनंद तरीके से रहे होंगे। लेकिन जैसे जैसे सूरज का वो अंधेरा छंटा, सूर्य निकला, किरणें निकली, रात भर Ravindra Singh bhati की ओर से ऐसा कोई बयान नहीं था। उनका यही बयान था कि जाको राखे ये साइयां मार सके ना कोई, समाज के लिए बना हूं, छत्तीसों कौम के लिए बना हूं, छत्तीस कौम के लिए लड़ूंगा। रिजल्ट क्या आता है ये बाद की बातें हैं, लेकिन वर्तमान में तो यही है भाई कि अपने छत्तीस कौम के लिए बने, छत्तीस कौम का काम करना है, गरीबों की आवाज उठानी है, यही स्टेटमेंट था। Rohit godara Kapurisar का फिर स्टेटमेंट आता है इस हैंडल से और बोलते हैं कि भाई हमारा वो भाई है, हमें इससे कोई आपत्ति नहीं है। आप देखिएगा कि बात कितनी भयंकर कह रहे हैं Rohit godara। अब पहले जो आया उसकी जांच के लिए Ravindra Singh bhati के समर्थकों ने भी कहा कि पुलिस है जो जांच करे। Rohit godara खुद ने कह दिया है कि इस अकाउंट की जांच करें और हमें मुझे बदनाम करने की कोशिश की जा रही है, हमारा वो भाई है, हमारी उससे क्या दुश्मनी हो सकती है, हमारी उससे किसी प्रकार की कोई दुश्मनी नहीं है। वो छत्तीस कौम के लिए काम कर रहा है, समाज के लिए काम कर रहा है, हमारी जो हम जिसके खिलाफ खड़े होते हैं वो जग जाहिर है, ऐसा उन्होंने कहा है। तो जो लोग खुश हो रहे थे रात, उन लोगों की दिक्कत हो गई कि भाई जिन गैंग से पाला पड़ रहा था, जिस गैंग से नाता हो रहा था, वो तो धरा का धरा रह गया। अब क्या किया जाए, नया कैसे पैंतरा चालू किया जाए, नया जुगाड़ कैसे लगाया जाए। तो उनकी सारी चीज़ें एक तरफ रह गई। समस्या ये खड़ी हो गई कि डायरेक्ट गैंग से जिनका पाला पड़ रहा था, जिससे नुकसान हो रहा था, जो लोग वहां थे उनको प्रॉब्लम हो रही थी कि अब इस लड़के का वहां डायरेक्ट संपर्क हो चुका है, अब वो अपने आप सलट लेंगे, अब रोड़ा है वो छंट जाएगा। Rohit godara ने क्या लिखा ये भी सुने आप। Rohit godara ने लिखा कि भाई यहाँ के जो नेता है, जो नहीं चाहते Ravindra Singh bhati आगे बढ़े, वो ऐसी नीच कायराना हरकत कर रहे हैं, मेरे नाम का इस्तेमाल किया जा रहा है। ये बहुत बड़ी बात है, ध्यान रखिएगा। ये बहुत बड़ी बात है उस युवा के लिए जो युवा अपने बलबूते पर एक गरीब परिवार का, आपने देखा नहीं जब वोटिंग करने गए थे अपने पा-, फादर पापा श्री के साथ, देखा नहीं उनकी फैमिली, देखी नहीं उनका परिवार, देखा नहीं उनका बूथ, एकदम घर के पास था उनका घर, आपने देखा सामान्य तरीके से। तो वहाँ से निकला हुआ लड़का, हर किसी के नेता के मन में ये है कि ये कैसे आ गया, ये बवंडर कहाँ तक जाएगा, समझ से बाहर है, ये कैसे आ गया, ये कोई माँ भगवती का पता नहीं कैसा एक लड़का है जो हर तरीके से दबाने की कोशिश की है। अब कुछ लोग कह रहे थे कि आपने पोस्ट नहीं की, कुछ लोगों को मारा गया, पीटा गया, तो वो भूल रहे हैं भाई हमने उस बात का जिक्र किया है। अब आपके एक तरफा चश्मा चढ़ा हुआ है तो उसमें हम क्या कर सकते हैं। चश्मा उतार के देखिए, पूरे मीडिया ने जगह दी है, आपके उन लोगों का इंटरव्यूज आया है, उन लोगों के बयान आए हैं, ऐसी क्या बात कर रहे हैं। क्या हो गया अगर वो मीडिया अगर एक 26 साल के लड़के को रख रहा है तो कुछ लोगों की दिक्कत हो गई कि उनको ये जगह भी मत दें। आप तो जगह दे नहीं रहे हैं, वो जो नया काम कर रहा है उसको जगह मत दें, क्यों ना दें <clears throat> बताइए। जब सामान्य परिवार का लड़का, उनके प-, फा-, पापा साहब को देखा आपने? देखा नहीं देखा तो देखिएगा कितना साधारण व्यक्तित्व है उनका। उनके, अ, परिवार को देखिए, उनके बहनों को देखिए, उनके भाई को देखिए, उनके गांव वालों को देखिए, कितना साधारण है। कोई मान ही नहीं सकता कि निर्दलीय सांसद का चुनाव लड़ सकता है, अपने पापा के साथ वोटिंग करने जाते हैं, कितनी नेचुरल तस्वीरें थी वो। जी गेट पर जो सिपाही खड़ा होता है, जो सेना का जवान खड़ा होता है, उसको नमस्ते बोलता है कि हाँ साहब नमस्ते। तो ये हर किसी के बस की बात नहीं होती, उनको तो बुलाते तक नहीं हैं। वही लोग जो पार्टियों से जुड़े होते हैं, जो पार्टियों के गुलाम होते हैं, लेकिन बंदा जहाँ से निकला वहाँ तक, पोलिंग बूथ तक हर किसी को बताता बुलाता गया, हर किसी को नमस्ते बोलता गया। आपने भी ऐसी तस्वीरें नहीं देखी होगी कि जो बाहर गेट कीपर होता है निर्वाचन आयोग का, उस दिन जो सिपाही खड़ा होता है उसको कोई बुलाता नहीं है। लेकिन इस बंदे में बात ही अलग थी। क्यों नहीं दिखाएंगे? सब दिखाएंगे भाई, आपका भी तो दिखा रहे थे। आपके ये दिक्कत हो रही है कि उस युवा को क्यों दिखा रहे हो। अब ऐसा करने से तो कोई रुकेगा नहीं। अब Rohit godara कपूरी सर को भी आप फ़ोन करके बोल दीजिए कि भाई इसके बारे में आप तो उल्ट सुल्ट जो लिखा आपके एक डुप्लीकेट ने, वैसा आप ओरिजिनल लिखो, जान से मारने की इसको धमकी दो, वैसा आप करो। कुछ लोगों के तो ये दिक्कत हो रही है कि यार ये Rohit godara भी यार क्या टाइम पे बाजी मार के ये भी भाई की साइड में बोलने लग गए। बताइए यार, कुख्यात गैंगस्टर नाम से जो जाना जाता है उसने भी भाई बोला है। भाई कभी किसी का कोई बिगाड़ा नहीं है, कभी किसी का कोई ख़राब नहीं किया है, तो बताइए आपका कैसे ख़राब कर सकता है। कुछ लोगों की तो दिक्कत हो रही है, यहाँ पे बहुत सी दिक्कत हो रही है। सवाल खड़ा ये होता है कि दिक्कत Ravindra Singh bhati से है, दिक्कत Ravindra Singh bhati के जज्बे से है। दिक्कत है कि बालोतरा में जो एसपी का घेराव किया, एसपी ऑफिस का, वहाँ पर सैकड़ों गाड़ियों का काफिला फिर से चल पड़ा उसके साथ में। अरे बंदे ने वोट दिया, वोट देने के बाद में लोग आराम करते हैं, लेकिन इस बंदे ने आराम नहीं किया। हाँ ये बात है, कुछ प्रत्याशी हैं जो हॉस्पिटल में गए हैं, जिनके साथ मारपीट हुई है, वो भी अच्छी बात है, होना भी चाहिए कि जो अपने को सपोर्ट करता है उसकी जाकर के आप बोलो।
तो उम्मेदाराम बेनीवाल गए, अपने समर्थकों से बातचीत करने के लिए गए, लेकिन कभी किसी ने सहानुभूति ये बताई कि Ravindra Singh bhati 26 साल का लड़का जो सामने लड़ रहा है, जिसके सामने हम लड़ रहे हैं, राष्ट्रीय नेशनल पार्टियां लड़ रही है, उसको धमकी किसने दी, किसने ट्वीट किया, निंदा की किसी ने? किसी ने नहीं, नहीं निंदा की। हाँ, ये बातें होती है कि कुछ लोग समझने के बाद में निंदा कर देते हैं सार्वजनिक। क्या लगता है लिखने में 10 मिनट चाहिए, बस लिखा और निंदा कर दी। बहुत कम लोग होते हैं जो नहीं करते, ये चीज़ें होती है जी। कुछ लोगों को रात भर चैन की नींद आई थी, लेकिन फिर सुबह जैसे ही Rohit godara ने अपनी ओर से सफाई दी तो कुछ लोगों की नींद उड़ गई कि यार इसके तो यार सारा कुछ सिस्टम सही बोल रहा है, इसको तो कोई गलत बोल ही नहीं रहा। जब गलत है ही नहीं तो गलत बोलेगा कौन भाई। निर्णायक समय आएगा चुनावों का, जो रिजल्ट आएगा उसके बाद में पता लग जाएगा कि कौन कैसा क्या कर रहा है, कौन कैसा क्या नहीं कर रहा है। सबकी फ्रीक्वेंसी ठीक है, सब चीज़ें ठीक चल रही है, लेकिन अभी इसकी जो फ्रीक्वेंसी चल रही है उसकी चलने दो। फेक अकाउंट बना करके आप डराने धमकाने की कोशिश करोगे तो उसके पीछे जनता है, वो डरेगा थोड़ी, वो मरेगा थोड़ी ऐसे। और जब खुदा को मंजूर होगा तो आपके कहने से कोई छींका नहीं टूटता है। बस मस्त रहें और आप अपनी फिक्र करें, क्योंकि Ravindra Singh bhati की जनता फिक्र कर रही है। धन्यवाद।